जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel AVTAR STUDY में। आज हम आपके लिए लेके आए हैं प्रतिशत की इस श्रृंखला में कमी या वृद्धि पर आधारित प्रश्न। यह प्रश्न आपके वनडे एग्जाम को क्रैक करने के लिए बहुत ही कारगर साबित होंगे। ये प्रश्न बहुत ही आसान तरीके से आपको समझाया जाएगा और जिन प्रश्नों में आपको कोई समस्या होती है आप कमेंट करके हमें ज़रूर बताएँ। तो बिना देरी करते हुए बढ़ते हैं अपने प्रश्नों की ओर। आपके सामने है आज का पहला प्रश्न। यदि ए की आय बी की आय से 25% कम हो तो बी की आय ए की आय से कितने प्रतिशत अधिक है? तो समझने के लिए सबसे पहले क्या करते हैं, ए और बी लिख लेते हैं। यहाँ पे प्रश्न में कहा गया है कि ए की आय बी की आय से 25% कम है। हम मानते हैं कि ए की आय बी की आय से 25% कम होने की वजह से किससे कम है, बी से कम है। तो अगर मानते हैं कि बी को बी की आय सौ रुपये है तो ए की आय कितना होगा? अब 25% कम है तो सौ रुपये में 25% कम हो जाने पर ए की आय कितनी हो जाएगी, पचहत्तर रुपये हो जाएगी। तो प्रश्न में पूछा क्या है, सबसे बड़ी बात यह है, प्रश्न में पूछा क्या है यही समझना सबसे बड़ी बात है। लगाने के लिए तो आप कुछ भी लगा देंगे। तो यहाँ पे समझते हैं कि यहाँ प्रश्न में दूसरी लाइन में कहा है तो बी की आय ए की आय से कितने प्रतिशत ज़्यादा है। बी की आय बी की आय ए की आय से कितना ज़्यादा है? आप बताइए साथियों कितना ज़्यादा है, पच्चीस रुपये ज़्यादा है कि नहीं? तो परसेंट के हिसाब से निकालेंगे तो कितना आएगा, ज़्यादा कितना है पच्चीस बटे कितने से, ए से। यहाँ पे लिखा है, हम नीचे क्या लिखेंगे, हर में क्या लिखेंगे, ए की आय से, यानी पूछ रहा है कि ए से कितना ज़्यादा है, तो जिसमें से लगा रहता है उसको हम नीचे लिखते हैं पचहत्तर बटे सौ। यहाँ पे हम सौ से गुणा करके परसेंट में निकालेंगे तो पच्चीस से कम पच्चीस, पच्चीस तिया पचहत्तर और तीन का भाग सौ में दे देंगे तो कितना आएगा, तैंतीस सही एक बटा तीन परसेंट, जिसे हम ऑप्शन में ढूंढें तो नहीं मिलता है। तो यहाँ पर साथियों आप भ्रमित मत होइए, यहाँ पर आंसर जो दिया है वो तैंतीस दिया है और एक बटा तीन का जो वैल्यू होगा आप निकालेंगे तो तीन दशमलव तीन दशमलव तीन तीन ये आ जाएगा और आपका आंसर कौन सा सही हो जाता है, ऑप्शन नंबर डी। तो बढ़ते हैं दूसरे प्रश्न की ओर। आशा है कि आपको पहला प्रश्न बहुत ही अच्छे से समझ में आया होगा। आपके सामने स्क्रीन पर है दूसरा प्रश्न।
चीनी की कीमत में 25 प्रतिशत वृद्धि हो गई। तदनुसार यदि एक गृह स्वामी को चीनी पर अपना खर्च बढ़ाना ना चाहे तो उसे उसकी खपत कितनी कमी करनी होगी? बहुत ही सुंदर और बहुत ही आसान सा प्रश्न है जो आप लगाएंगे और एग्जाम में इस तरह के प्रश्न बहुत ही देखने को मिलते हैं। तो सबसे पहले हम क्या मानते हैं कि अगर चीनी की कीमत पहले 100 परसेंट रही होगी, अब उसमें 25 परसेंट की वृद्धि हो गई। चीनी में कितनी वृद्धि हो गई है? 25 परसेंट की वृद्धि हो गई है। तो उस 100 का 25 परसेंट अगर वृद्धि हुई है तो चीनी की कीमत अब एक सौ पच्चीस रुपये हो गई है। पहले हमने माना कि चीनी की कीमत सौ रुपये थी, अब 25 परसेंट अगर वृद्धि हो गई तो अब चीनी हमको एक सौ पच्चीस रुपये में मिलती है। तदनुसार एक गृह स्वामी को चीनी पर अपना खर्च बढ़ाना ना चाहे। अब वो चाहता है कि पहले हम चीनी सौ रुपया के लिया करते थे, अब हम चीनी 125 की हो गई है, तो हम नहीं चाहते हैं कि हमारा चीनी के चीनी के पीछे सौ रुपये से ज़्यादा खर्च हो। तो आप क्या करेंगे कि भाई चीनी तो लेना पड़ेगा, अब सौ रुपये की चीनी थी तो अब हम क्या करेंगे कि चीनी में वृद्धि कितनी की हुई है, पच्चीस रुपये की वृद्धि हुई है यहाँ पे। अगर परसेंट के हिसाब से देखा देखा जाए तो पच्चीस परसेंट है और रुपए के हिसाब से दिया जाए देखा जाए तो पच्चीस रुपये ज़्यादा है। एक उदाहरण के माध्यम से हम समझते हैं कि अगर हम पंद्रह रुपये किलो आलू ले रहे हैं और अगर अब दुकानदार ने कहा बीस रुपये किलो आलू है, तो ग्राहक कहता है हमारे पास तो सिर्फ पंद्रह रुपये हैं, तो कहता है आप पंद्रह रुपये की ही आलू ले लीजिए, थोड़ा कम मिलेगा। पर कितना कम मिलेगा, वृद्धि कितने की हुई है रेट में, पाँच रुपये की ज़्यादा, पाँच रुपये वृद्धि हुई है, तो यानी आलू जो है हमको पाँच रुपये की कम मिलेगी। अब जितनी पाँच रुपये में आलू मिलती थी अब उतनी हमको आलू कम दी जाएगी। यानी कि यहाँ भी समझते हैं कि अगर हम सौ रुपये की चीनी थी अब एक सौ पच्चीस में हो गई, लेकिन ग्राहक चाहता है कि हमको सौ रुपये की ही चीनी मिले, तो उसकी खपत में कम करनी होगी। तो खपत कितना कम होगा, पच्चीस रुपये में जो वृद्धि हुई है उतने पच्चीस रुपये में जितनी चीनी मिलती है उतनी ही कमी करनी पड़ेगी। तो कमी निकालने के लिए आप क्या करेंगे, पच्चीस रुपये की जितनी कमी होती थी, कितनी कमी, पच्चीस की, और बटा वृद्धि हुई है एक सौ पच्चीस, अब इसी से तो कमी करनी है वृद्धि से ही, तो आप नीचे एक सौ पच्चीस लिख सकते हैं इंटू हंड्रेड। बहुत ही आसान, आपको नहीं समझ में आता तो फिर से एक बार देखें। सौ रुपये की चीनी थी, अब एक सौ पच्चीस की हो गई क्योंकि पच्चीस परसेंट वृद्धि हो गई है। तो आपको कमी अगर निकालना हो कि कितने खपत कम करना होगा, तो आप जितनी वृद्धि हुई है उसको लिख लेंगे। वृद्धि सौ से एक सौ पच्चीस हुई है, सौ से एक सौ पच्चीस हुई है तो आप पच्चीस अंश में लिख लेंगे। आपको कमी करना है तो कमी किससे करेंगे? आप 125 से कम करेंगे तो आपको 125 हर में लिख देना है, इंटू हंड्रेड करके परसेंट बदल देना है। पच्चीस एक कम पच्चीस, पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, पाँच का भाग देंगे सौ में तो कितना आ जाएगा? बीस परसेंट। यानी कि चीनी हमको कितना कम लेना पड़ेगा? बीस परसेंट कम। तो आंसर कौन सा सही होता है? डी नंबर। यहाँ पे विकल्प डी नंबर मिल रहा है। अगर परीक्षा ऑनलाइन है या ऑफलाइन, हम जब विकल्प में टिक या गोला भरते समय बहुत ही ध्यान से भरेंगे। कभी-कभी हमारा प्रश्न सही या सॉल्व करने के बाद आंसर आता है तो हम जल्दबाजी में उसे गलत गोला भर देते हैं या गलत विकल्प पर हम चिन्ह लगा देते हैं, तो ऐसा नहीं करना है। चलिए आगे बढ़ते हैं और बहुत ही ध्यान से समझते हैं तीसरा प्रश्न। तीसरा प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर है। यदि प्याज का मूल्य चौबीस रुपया प्रति किलोग्राम से छत्तीस रुपया प्रति किलोग्राम हो जाता है तो एक गृहिणी को प्याज की खपत कितने प्रतिशत कम कर देनी चाहिए ताकि व्यय समान रहे? बहुत ही आसान सा प्रश्न है, आपके दैनिक जीवन में भी उपयोगी है। इस प्रश्न को आप समझिए, बहुत ही आसान। अगर पहले प्याज की कीमत कितनी थी? चौबीस रुपये, अब कितनी हो गई? छत्तीस रुपये, यानी कितना रुपये बढ़ गया है? बारह रुपये। कैसे हम जाने कि बारह रुपये बढ़ा है? अरे भाई साहब, चौबीस रुपये की पहले अगर प्याज मिल रही है, अब वो छत्तीस रुपये की मिल रही उतनी ही प्याज, तो वृद्धि कितने की हुई? बारह रुपये। हाय रे महंगाई, महंगाई तो बहुत है तेज, बारह रुपये बढ़ गई है। तो प्रश्न की ओर लौटते हैं, तो कहता है प्रश्न कि तो एक गृहिणी को प्याज की खपत कितनी कम कर देनी? अरे भाई साहब, अगर चौबीस रुपए की प्याज अब हम खाते थे एक किलो, अब हम प्याज की रेट बढ़ गए छत्तीस रुपये, तो घर वालों ने कहा कि हमें प्याज अब तुम चौबीस रुपए की ही ले आओ। तो जाहिर सी बात है अब हमको प्याज तो थोड़ा कम ही मिलेगी। तो चलिए देखते हैं कितने परसेंट कम मिलती है या कितने परसेंट हमें खपत कम करना होगा कि चौबीस रुपए में ही प्याज लेके आएँ। तो कमी करने के लिए, अपनी खपत को कम करने के लिए क्या करेंगे कि कितने की प्याज नहीं लेना है, बारह रुपये जो बढ़ा है उतने की प्याज हम ना लें तो हमें चौबीस रुपये की ही प्याज मिल जाएगी। तो कितना परसेंट कमी करना पड़ेगा? बारह रुपये में जितना प्याज मिलती थी उतनी कमी करना पड़ेगा। तो बारह बटे कितने से कम कर रहे हैं? छत्तीस से ही कम कर रहे हैं, क्योंकि रेट बढ़ा है, छत्तीस तक जा चुका है। तो छत्तीस रुपए में जो कमी होगी उसी को हम हर में लिखते हैं इंटू हंड्रेड। बारह तिया छत्तीस, तीन आया। जब तीन से सौ में भाग देंगे तो कितना आएगा?
इसका भी आ जाएगा आंसर तैंतीस दशमलव तीन तीन। आप भाग देकर देखेंगे तो आएगा। कौन सा विकल्प मिल रहा है? ऑप्शन नंबर ए मिल रहा है। चलिए, कहीं ढूंढना नहीं पड़ा, सबसे ऊपर ही है और बहुत ही आसान सा प्रश्न। उम्मीद है कि आप सभी परीक्षार्थियों को हमारे प्रश्न बहुत ही अच्छे समझ में आ रहे हैं। जिन विद्यार्थियों को हमारे प्रश्न अगर बताने में थोड़ा कम समझ में आ रहा है, वो वीडियो को दो बार, तीन बार, चार बार देखें, क्योंकि बहुत सारे ऐसे विद्यार्थी होते हैं जिन्हें एक बार में प्रश्न नहीं समझ में आता। ऐसे विद्यार्थी हमारे साथ जुड़े रहें और वे वीडियो को दो, तीन, चार बार देखें जब तक वो समझ में नहीं आ जाता। जिन विद्यार्थियों को हमारा वीडियो बहुत पसंद आ रहा है वे हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने मित्र यार दोस्तों को शेयर करें। तो चलिए बढ़ते हैं अब तीसरे प्रश्न की ओर। आपके सामने स्क्रीन पर है तीसरा प्रश्न। तीसरा प्रश्न बहुत ही आसान है। नहीं, तीसरा नहीं है तो चौथा प्रश्न है। चलिए चौथा प्रश्न। तो किसी पदार्थ का मूल्य छः रुपये प्रति किलोग्राम से बढ़कर साढ़े सात रुपये प्रति किलोग्राम हो गया है। यदि उस पर होने वाले खर्च को न बढ़ाया जाए तो उसकी खपत में कितनी कमी करनी होगी? बहुत ही बढ़िया है प्रश्न। अगर जाहिर सी बात है किसी चीज़ में अगर रेट बढ़ जा रहा है और आप जितने पैसे भी देकर ला रहे हैं उस सामान को, अगर चाहते हैं कि उतने पैसे में ही ले आए उस सामान को, तो जाहिर सी बात है उसका वेट या उसके मात्रा को कम करना पड़ेगा। तो यहाँ पे देखते हैं कि कोई पदार्थ था वहाँ पे और अगर छः रुपये में पहले मिल रहा था किलोग्राम, एक किलोग्राम, अब वो साढ़े सात रुपये का हो गया है, तो कितने रुपए रेट बढ़ गए हैं? यानी डेढ़ रुपये रेट बढ़ गया है। अब हम चाहते हैं कि छः रुपये का सामान लाएं, हम डेढ़ रुपये जो बढ़ा है उतना हम ना देना पड़े तो हमें कम मिलेगा उस सामान। तो कितना कम मिलेगा? यानी डेढ़ रुपये में जितना मिलेगा उतना हमें कम देना होगा। तो आप कमी निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा? कमी बराबर आप अंश में डेढ़ रुपये बटे, अब नीचे वही फिर लिखा जाएगा कितना, साढ़े सात रुपये, क्योंकि साढ़े सात रुपये से ही तो कमी कर रहे हैं, खपत अपनी कम करेंगे तो साढ़े सात रुपये नीचे लिख लेंगे, इंटू हंड्रेड परसेंट बदलने के लिए सौ से गुणा करते हैं। तो यहाँ पे फिर बहुत ही आसान है काटना। अगर एक दशमलव यहाँ पे दो अंक पे लगा है, यहाँ भी समान अंक पे दशमलव लगा है, तो क्या करेंगे, दशमलव से दशमलव कट सकता है? जी हाँ, कट सकता है। और एक जीरो से एक जीरो कट सकता है? हाँ, कट सकता है। पंद्रह एक कम पंद्रह, पंद्रह पचे पचहत्तर, यानी यहाँ पे आया एक बट्टा पाँच और एक का गुणा हंड्रेड में हो जाएगा, कितना आएगा सौ, और हर में कितना है पाँच, और पाँच से भाग देंगे सौ में तो कितना आएगा, पाँच दूनी दस, पाँच एक जीरो बढ़ जाएगा, यानी कितना आ गया बीस परसेंट।
बीस परसेंट हमें कम करना पड़ेगा। हाय महँगाई। महँगाई के प्रश्नों को आप समझ रहे हैं, आपके दैनिक जीवन में बहुत ही उपयोगी प्रश्न है, क्योंकि महँगाई बढ़ रही है। तो चलिए देखते हैं अगला सवाल। आपके सामने स्क्रीन पर है पांचवा प्रश्न। चीनी के मूल्य में 10 परसेंट की वृद्धि हो जाने पर कोई परिवार चीनी की खपत को कितना किलोग्राम किलोग्राम यहाँ पर थोड़ा सा मिसप्रिंट हुआ है, यहाँ पर एक शब्द नहीं लिखा गया, कम। चलिए हम इसको बढ़ा लेते हैं। हमें आशा है कि हमारे परीक्षार्थियों, विद्यार्थियों को यह प्रश्न समझने में आसानी हो जाएगी और इसे समझ लेंगे कि यहाँ पर क्या लिखा जाएगा, कम। कितना किलोग्राम कम कर दें ताकि उसका खर्च कोई प्रभाव ना पड़े, जबकि मूल्य वृद्धि से पहले चीनी की खपत 33 किलोग्राम थी। तो बहुत ही बढ़िया आसान सा प्रश्न है, समझते हैं इसे। पहले चीनी के मूल्य में 10 परसेंट की वृद्धि हो गई, चीनी के मूल्य में 10 परसेंट की वृद्धि हुई। मानते हैं कि पहले हमको चीनी सौ रुपया में मिल जाती थी, अब कितने में मिली? 10 परसेंट वृद्धि हो गई। अब 100 में जब 10 परसेंट की वृद्धि हो गई तो कितना हो गया? 110 रुपये की मिलेगी। नहीं समझ में आया तो यहाँ से देखिए, अगर मान लीजिए 100 का 10 परसेंट निकालेंगे तो कितना आएगा? 10 रुपये ही आएगा। और 100 रुपये में आप 10 रुपये जोड़ देंगे तो यानी कि 110 रुपये की चीनी हमें मिल रही है। तो फिर आगे प्रश्न पढ़ते हैं ता कि चीनी की खपत कितनी कम कर दें, चीनी की खपत कितनी कम कर दें ताकि खर्च पर कोई प्रभाव ना पड़े, खर्च पे कोई प्रभाव ना पड़े। और जबकि मूल्य वृद्धि से पहले चीनी की खपत कितनी थी? 33 किलोग्राम। चीनी की खपत कितनी थी? 33 किलोग्राम। तो यहाँ पे समझते हैं कि 110 परसेंट बराबर 33 किलोग्राम। क्यों इसे रखा गया? क्योंकि चीनी का रेट 110 हो चुका है वर्तमान में और चीनी हमारी 33 किलो मिल रही है। अब अगर हम लेना चाहते हैं तो 110 परसेंट पे आपको 33 निकालना पड़ेगा, लेकिन कम करना चाहते हैं ना, खपत को कम करना चाहते हैं, कितना कितना कम करें? तो यहाँ पे 10 परसेंट में जितना हमें 10 परसेंट में यानी 10 रुपए में 10 परसेंट का मतलब कितना हुआ था? 10 रुपए। 10 रुपए की चीनी अब हम नहीं लेंगे, 10 रुपए की चीनी अब हम नहीं लेंगे ताकि खर्च हमारा उतना ही रहे, यानी 100 रुपए में ही मिल जाए, तो चीनी का वेट कम हो जाएगा। चलिए देखते हैं, यानी कि 100 परसेंट पे ही हम चीनी लेना चाहते हैं तो 110 परसेंट बराबर 33, तो 100 परसेंट की वैल्यू आप निकाल सकते हैं। कैसे निकालेंगे? यहाँ से निकालेंगे। एक परसेंट बराबर पहले निकाल लीजिए, तैंतीस बटा एक सौ दस, तो हंड्रेड परसेंट का मान निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा? तैंतीस बटा एक सौ दस गुणे सौ। एक जीरो से एक जीरो कट गया और यहाँ बचा ग्यारह तिया तैंतीस और तीन का गुणा दस में हो जाएगा तीन दहमा तीस। यानी कि चीनी हमारी अब कितने मिलेगी? तीस किलोग्राम मिलेगी। पहले हम खाते थे तैंतीस किलोग्राम, अब खाएंगे तीस किलोग्राम। चलिए कोई बात नहीं, कम ही चीनी खाएं, वैसे भी हमारे सेहत के लिए बहुत ही चीनी नुकसानदायक है। हाँ तो बढ़िया है, चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे कुछ लोग मित्र को हमें लगता है कि ये समझ में नहीं आया है, चलिए समझते हैं। यहाँ पे सौ परसेंट वाला कैसे आया होगा। अगर एक रुपए की चार टॉफ़ी मिल रही है, कितनी टॉफ़ी मिल रही है? चार टॉफ़ी, तो हमें सात रुपए की कितनी मिलेगी? तो सात रुपए में कितनी टॉफ़ी मिलेगी? अरे कहोगे गुरुजी अगर एक रुपया में चार टॉफ़ी तो सात रुपया में चार गुणे सात है तो करेंगे, कहेंगे अट्ठाईस टॉफ़ी मिलेगी। अरे भैया यहाँ भी तो वैसे ही था, एक परसेंट बराबर कितना है? तैंतीस बट्टा एक सौ दस है। एक परसेंट बराबर तैंतीस बट्टा एक सौ दस है, तो हंड्रेड परसेंट बराबर तैंतीस बट्टे एक सौ दस में ही तो सौ का गुणा होगा। हंड्रेड परसेंट बराबर कितना होगा? अरे तैंतीस बट्टे एक सौ दस में ही तो सौ से गुणा होगा, और गुणा करके सॉल्व कर लेंगे तो कितना आएगा? तीस किलोग्राम आएगा। तो उम्मीद है सभी परीक्षार्थियों को हमारे प्रश्न बहुत ही अच्छे से समझ में आ रहे होंगे, और जिन परीक्षार्थियों को प्रश्न में कोई समस्या हो रही है वो कमेंट में हमें बताएं कि हमारी समस्या क्या है, ताकि हमारा AVTAR STUDY परिवार आपकी सहायता कर सके। नौकरी की माने तो नौकरी सिर्फ मिलेगी AVTAR STUDY पर। आप AVTAR STUDY से जुड़े रहें और जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। AVTAR STUDY के साथ अगर आप जुड़े रहेंगे तो ईश्वर की कृपा बनी रहेगी, आप साल भर में नौकरी मिल जाएगी। हम अपनी वाणी को यहीं पे विराम करेंगे और अब अगले वीडियो में मिलेंगे। धन्यवाद, धन्यवाद। जय हिंद साथियों, जय हिंद।